प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ब्रेकिंग न्यूज में हम आपके लिए लेकर के आते हैं छात्र जीवन से संबंधित किसी भी बड़ी जानकारी के लिए जो आपके लिए हितकर और लाभदायक हो और शुभचिंतक हो। तो बात यहाँ पे कर रहे थे ब्रेकिंग न्यूज में आज जो बड़ी न्यूज निकल करके आ रही 16 मार्च की, यानी 15 मार्च को विज्ञापन जारी किया गया, लेकिन 16 मार्च को आपको अलग अलग दैनिक अखबारों में, पेपर में इत्यादि में देखा जाएगा। तो वह है आपके प्रशिक्षित स्नातक की भर्ती जारी कर दी गई, विज्ञापन पुनः जारी कर दिया गया। संशोधित विज्ञापन जो कि नवंबर में आया था वो रुक गया था किसी कारण से, अब वह विज्ञापन संशोधित करके फिर से जारी कर दिया गया है। टीजीटी का जारी किया गया, पीजीटी का नहीं जारी किया गया है, पीजीटी का भी जल्द जारी हो जाएगा, टीजीटी का जारी कर दिया गया। एक एक करके समस्त चीज़ों पे हम लोग चर्चा करेंगे। 15 मार्च को यह नोटिस आई है, 16 मार्च को आपको देखने को मिल रहा है। आज से आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, यानी 16 मार्च से आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे छात्र जीवन, छात्रों ने जीती जंग। अभी इतना धरना प्रदर्शन करने के बाद, इतना एक महीने तक लगातार संघर्ष करने के बाद छात्रों के मन में जो उत्साह था वह जागृत हुआ। अब जाकर के कहीं ना कहीं उनके मन का उत्साह बढ़ेगा और उनके, उनकी विजय एक तरह से हुई है और विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो बात करें यहाँ पे एक शुभ बात जीव विज्ञान के छात्रों के लिए भी है, टीजीटी की वैकेंसी जीव विज्ञान छात्रों की जारी कर दी गई है। जी हाँ, अभी हम आपको दिखा रहे हैं, लाइव आपको दिखाएंगे कि टीजीटी की भर्ती जीव विज्ञान के छात्रों के लिए जारी कर दी गई, जिसे हटा दिया गया था जीव विज्ञान को, लेकिन वह जीव विज्ञान का सब्जेक्ट जारी कर दिया गया। नीचे चलते हैं, देखते हैं। उसके पहले हम आप लोगों से एक बात करेंगे। यहाँ देखिए, बायोलॉजी ग्रुप के लिए हम क्लास चला रहे हैं। आपके कहाँ कहाँ के लिए क्लास इंपॉर्टेंट है तो आप देखेंगे जीआईसी के लिए, यूपी टीजीटी के लिए और पीजीटी के लिए। टीजीटी, पीजीटी और जीआईसी के लिए ये महत्वपूर्ण क्लास है। इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हम लोग करते हैं, चैप्टर वाइज क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं जो अलग-अलग बुकों में दिया गया है। जैसे कि आज का जो क्वेश्चन पेपर हम लोग किए थे वो है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। अगर आप नहीं देखे हैं तो जरूर देखिएगा, ये हिंदी में है, आपको किस में मिल रहा है, इन हिंदी में मिल रहा है। इसी की श्रृंखला आपको सेम ऐसे प्रोफार्मा मिलेगा, लेकिन यहाँ पर लिखा रहेगा इन इंग्लिश, तो वहाँ पे टोटल इंग्लिश टू इंग्लिश दिया रहेगा, जो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। शून्य से शिखर तक के सब चैप्टर, जितने चैप्टर दिए गए जो विज्ञान में, सारे चैप्टर हम लोग करेंगे और इसी तरह से उसके सारे ऑब्जेक्टिव, सारे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है उसे करते रहते हैं, तो करते रहेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको बहुत सारे लाभ मिलेंगे। चलिए बात करते हैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज के द्वारा, एलनगंज प्रयागराज के द्वारा आपके विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार इक्कीस प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक जारी कर दिया गया है, जिसके ऑनलाइन आवेदन भाग एक पंजीकरण प्रारंभ तिथि है 16 मार्च। उसके बाद ऑनलाइन शुल्क जमा करने की प्रारंभिक तिथि 16 मार्च है। ऑनलाइन आवेदन पंजीकरण की अंतिम तिथि 11 अप्रैल है। जी हाँ, और जब जमा करने की यानी आपके शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि कितनी है, 13 अप्रैल है। और आपके फॉर्म सबमिट करने की, हार्ड कॉपी निकालने की आपकी जो तिथि है वो है 15 अप्रैल तक, यानी एक महीने आपको फॉर्म भरने के लिए दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज द्वारा विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार इक्कीस के माध्यम से प्रदेश में सहायता प्राप्त अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक के रिक्त 12,603 पद, कितने पद हैं? 12,603 पदों के विषयवार वर्गीकरण बालक वर्ग और बालिका वर्ग संस्था है तो अनारक्षित व आरक्षित श्रेणीवार रिक्तियों का विवरण दिया गया है नीचे सारणी में। अभी हम सारणी आपको दिखाएंगे कितने बालक वर्ग में पद हैं, कितने बालिका वर्ग में पद हैं, किस सब्जेक्ट में कितने पद हैं, सबको दिखाएंगे। बस आप धैर्य के साथ पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके मत जाइएगा, नहीं काम की चीज़ें बहुत सारी छूट जाएंगी जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पे अगर हम आ जाए तो यहाँ पे कुछ खास ऐसा नहीं है, मैंने पूरा पढ़ा है, इसमें कुछ खास ऐसा नहीं है जो आप नहीं जानते, सारी चीज़ें आप जानते हैं, तो इस पर हम लोग चर्चा नहीं करते हैं। हाँ, यहाँ पे एक थोड़ी सी विज्ञापनों की संख्या, विज्ञापन पदों की संख्या घट अथवा बढ़ सकती है। जी हाँ, यहाँ देखिए स्पष्ट रूप से लिखा गया है नोटिस में कि विज्ञापनों की संख्या, यहाँ देखिए प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक संवर्ग के प्रत्येक विषय के सापेक्ष एक ही आवेदन स्वीकार किया जाएगा, यद्यपि एक से अधिक विषय में पृथक पृथक आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे विज्ञापन पदों की संख्या घट या बढ़ सकती है। ठीक, उसके बाद बात कर लें यहाँ पे भाषा संबंधी प्रश्न पत्र उसी भाषा में होंगे अथवा हिंदी का प्रश्न पत्र हिंदी में, संस्कृत का प्रश्न पत्र संस्कृत में, अंग्रेजी का प्रश्न पत्र अंग्रेजी में तथा उर्दू का प्रश्न पत्र उर्दू में होगा। यानी अगर आप भाषा कोई लिए हैं तो ये आप एक्सपेक्ट मत, जैसे आप इंग्लिश का पेपर देना चाहते हैं तो आप ये एक्सपेक्टेशन मत रखिए कि आपके इंग्लिश का पेपर हिंदी में भी लिखा होगा, ऐसा नहीं होगा। इंग्लिश का paper total English to English होगा, हिंदी का paper total Hindi to Hindi होगा, संस्कृत का paper total Sanskrit to Sanskrit होगा। और अगर बात करें इसकी उर्दू का, तो उर्दू का paper total Urdu to Urdu होगा। ठीक है, वहाँ पे दूसरे लैंग्वेज नहीं लिखे रहेंगे उसमें, जबकि और जो सब्जेक्ट के पेपर होंगे, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो, सोशल हो, उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में लिखा हुआ पेपर आपको मिलेगा। तो ये दो पॉइंट थे जो जानना आपको जरूरी था। हाँ, यहाँ पे देखिए एक चीज़ और लिखी गई है, किसी भी आरक्षण का लाभ उत्तर प्रदेश के निवासी के लिए ही अनुमन्य है। यानी आपको कोई भी आरक्षण चाहिए तो आप उत्तर प्रदेश के निवासी होंगे तभी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दिया जा, जाने वाला आरक्षण आपको प्राप्त होगा। आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों के लिए 10% आरक्षण का प्रावधान किया गया, यानी 10% का जो आरक्षण है ईडब्ल्यूएस वालों को वो यहाँ से आपको मिलेगा। क्लियर है। अब यहाँ पे कुछ ऐसी चीजें नहीं है जो आपको जानना जरूरी है। अब आ जाते हैं यहाँ पे लिखित परीक्षा के अंदर एक आप मोबाइल फोन संचालित सब चीजें नहीं ले जानी, ये सब में कोई बहुत मतलब नहीं है, ये सब चीजें आप जानते हैं। मेन यहाँ पे प्रथम चरण में आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर फॉर्म जमा, फीस जमा करेंगे और फिर उसके बाद अपना वो निकाल लेंगे। द्वितीय चरण में क्या करना है, हाँ यहाँ पे देखिए अनारक्षित वर्ग के लिए जो शुल्क रखा गया है, अनारक्षित वर्ग यानी सामान्य वर्ग के लिए वो है आपका सात सौ रुपये आवेदन शुल्क रखा गया है। ठीक है, ऑनलाइन प्रक्रिया पचास रुपये लगेगी, यानी कुल योग सात सौ पचास रुपये आपको जमा करना है। यानी आप जिस दुकान पे भरेंगे पचास से सौ रुपये वो भी लेगा, यानी आप मान चलिए सात सौ, आठ सौ, नौ सौ रुपये आपका खर्च होने वाला है। किसमें? अनारक्षित सामान्य वर्ग के जो अभ्यर्थी हैं, चाहे वो ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो और चाहे वो भूमिहार हो, इन सभी जातियों के लिए खान, पठान, पटौदी, इन सभी के लिए क्या देना है आपको सात सौ पचास रुपये देना होता है। उसी तरह से ईडब्ल्यूएस में अगर आ जाएंगे तो ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों को देना है चार सौ रुपये फीस और पचास रुपये क्या देना है उनको, ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क और इसलिए उनका हो जाता है चार सौ पचास रुपये। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सात सौ पचास रुपये और सात सौ पचास, ठीक है। उसके बाद अनुसूचित जाति के लिए चार सौ रुपये, ठीक। उसके बाद अनुसूचित जनजाति के लिए ये है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के बारे में बात की गई, यहाँ पर नीचे उल्लेख है उनका, तो उनका पढ़ लेंगे हम लोग, ठीक है। अब कह रहा है तृतीय चरण जो फॉर्म सबमिट करने पे आएगा, द्वितीय चरण की प्रक्रिया पूरा करने के पश्चात ती-, तीसरे चरण में अभ्यर्थी द्वारा किस वर्ग यानी बालक वर्ग में आप आवेदन करना चाहते हैं या बालिका वर्ग में आवेदन करना चाहते हैं, आवेदन किया जा रहा है। इसमें विशेष योग्यता संबंधी वार्ताओं के विवरण तथा स्थायी पत्र व्यवहार का पता आदि भरना होता है। इसे तो अभ्यर्थी को सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा और जैसे ही फॉर्म खुल जाएगा उसमें आपको सारी चीज़ें भर देनी होती हैं। उसमें आपका फोटो लगता है, आपकी स्कैनिंग हस्ताक्षर लगते हैं, सारी चीज़ें स्कैन करके आपको लगाना होता है, जो कि दुकानदार कर देता है, आपको अपना करना है। चश्मा पहनने की दशा में आंखें साफ दिखनी चाहिए और शीशा रंगीन नहीं होना चाहिए। अगर आप चश्मा लगाते हैं तो आपके आंखें साफ दिखनी चाहिए, यानी आप चाहें तो चश्मा हटा करके या चश्मा लगाते भी हैं तो ट्रांसपेरेंट वाला जो ग्लास आता है वो आपको लगाना है, कोई भी कलर ग्लास नहीं लगाना है, ठीक है। अव्यक्त तटस्थ हो, आँख खुली, मुंह बंद, नज़र कैमरे पर, अच्छा ठीक है, वो फोटो है आपका, अच्छा फोटो होना चाहिए, कहने का सीधा सा मतलब ये है, ठीक। उसके बाद आप नीचे आ जाते हैं, आयु सीमा की बात कर लें तो आयु सीमा आपकी क्या है, 1 जुलाई 2021 को 21 वर्ष से कम ना हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे विज्ञप्ति संख्या आपकी बढ़ घट सकती है, वो सब चीज़ें दी गई हैं। शैक्षिक योग्यता की अगर बात कर लें तो आपको अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट में पास होना और उसका जो है योग्यता आप जानते हैं, बीएड होना जरूरी होता है। वेतनमान की बात कर लें तो वेतनमान आपके जो मिलेंगे प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक संवर्ग में चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ। पे लेवल सेवन है, ग्रेड पे आपका चार हज़ार छः सौ का है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आरक्षण, किसी भी आरक्षण का लाभ उत्तर प्रदेश के निवासियों को ही दिया जाएगा। यहाँ पे सारी चीज़ें उसके बारे में ब्यौरा दी गई हैं। अब यहाँ पे हम लोग आते हैं यहाँ पे कि बालक वर्ग में सीट कितनी है। बालक वर्ग में अगर हिंदी वर्ग की बात करें तो हिंदी में टोटल जनरल के अभ्यर्थियों के लिए सीट है जो एक हज़ार चौवन, ओबीसी के अभ्यर्थियों के लिए चार सौ पाँच और उसके बाद एससी के लिए दो सौ छिहत्तर, एसटी के लिए सात। टोटल सीटों की संख्या हो गई सात सत्रह सौ बयालीस। यहाँ आप देखिए ई डब्ल्यू एस मेंशन नहीं किया गया है। यहाँ पर अगर ध्यान देखेंगे तो ई डब्ल्यू एस को मेंशन नहीं किया गया है, यानी जनरल की सीट में से अभी दस परसेंट कटेंगे, यानी एक सौ कुछ सीटें चली जाएंगी किस में, ई डब्ल्यू एस के कोटे में, यहाँ से कटेगी सीटें अभी, ठीक है। ये सबमिट, हालांकि नोटिस हमने वहीं से डाउनलोड किया है, लेकिन बहुत जल्दी इस पर सबमिट करके नई नोटिस आ जाएगी। तो उसके बाद बात करते हैं गणित में। गणित में आपके एक हज़ार पचास टोटल सीट अट्ठारह सौ बाईस है, ठीक है। गृह विज्ञान में तीन सौ तैंतीस टोटल सीटों की संख्या कितनी है, छः सौ ग्यारह है। उर्दू में टोटल सीट पैंसठ है। इंग्लिश में टोटल सीट एक हज़ार पाँच सौ सत्तासी है।
उसके बाद कला वर्ग की बात कर लें 710 हैं। अगर सामाजिक विज्ञान की बात करें तो एक हज़ार तीन सौ बानवे सीट हैं। सिलाई की बात करें तो उन्नीस सीट हैं। संस्कृत की बात अगर करें तो नौ सौ अड़तीस सीट हैं। संस्कृत में भी अच्छी खासी सीट आई है। संस्कृत और हिंदी में अच्छी सीटें हैं। जितने भी लिटरेचर हैं सीटें लगभग अच्छी हैं उसमें। विज्ञान की बात कर लें तो विज्ञान में सात सौ बानवे पद हैं। और जीव विज्ञान की बात करें जिसके लिए बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़े हैं अभ्यर्थियों ने, बहुत सारे झगड़े बवाल सहे हैं जीव विज्ञान के अभ्यर्थी। जीव विज्ञान की तो ये दशा कर दी गई है कि इन्हें जैसे कोई सब्जेक्ट ही नहीं है, ये अभ्यर्थी जैसे मतलब कहीं से चले आए थे तो सबकी जीत हुई है, अभ्यर्थियों की जीत हुई, बहुत अच्छा लगा कि सरकार ने हमारे हम लोगों की बातें सुनी। तो यहाँ पे बात करें जीव विज्ञान की, 411 सीट है जनरल की, 202 है ओबीसी की, एससी की 80 है, एसटी की 0 सीटें, टोटल छह सौ तिरानवे सीटें हैं किसकी, जीव विज्ञान के अभ्यर्थियों की। वाणिज्य की बात करें तो इस प्रकार से टोटल अगर हम टोटल देखें, वाणिज्य, साहित्य, संगीत, शारीरिक शिक्षा, ठीक है, शारीरिक शिक्षा की दो सौ इकसठ, एक सौ बानवे और टोटल सीटें होता है चार सौ कितने, चार सौ सत्तानवे सीटें, लगभग पाँच सौ सीट, ठीक है। टोटल सीट देखें तो छह हज़ार तीन सौ जनरल की हैं, तीन हज़ार एक सौ तेरह ओबीसी की हैं, सत्रह सौ इकतालीस एससी की हैं, चालीस एसटी की हैं, टोटल ग्यारह हज़ार एक सौ पंचानवे सीटें किसकी हैं, बालक वर्ग में हैं। बालिका वर्ग में अगर आ जाएं तो बालिका वर्ग में हिंदी के कितने सीटें, दो सौ चौदह सीटें हैं, गणित की कितनी सीटें, एक सौ सड़सठ सीटें हैं, गृह विज्ञान की एक सौ नब्बे, उर्दू की बारह, इंग्लिश की एक सौ छियानवे, कला की एक सौ तीन, सामाजिक विज्ञान की एक सौ छियासी, सिलाई की चार, संस्कृत की सत्तानवे और विज्ञान की बात करें तो एक सौ छः और जीव विज्ञान की बात करें तो बयालीस, वाणिज्य की बात करें तो चार और उसके बाद कृषि की बात करें तो एक, शारीरिक शिक्षा की अड़तालीस, संगीत वादन की चौदह और संगीत गायन की पचास सीटें टोटल है, यानी टोटल एक हज़ार चार सौ आठ सीटें किसमें है, बालिका वर्ग में है। तो इस प्रकार से टोटल सीटों का ब्यौरा है, जिसके लिए आप क्या कर लीजिए, अगर जीव विज्ञान के आप अभ्यर्थी हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और भी किसी सब्जेक्ट के अभ्यर्थी हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एग्जाम से संबंधित कोई भी जानकारी हम आप तक लेकर के आते रहते हैं जो आपके लिए हितकर होती हैं। जीएस की भी क्लासेस आपके लिए चलती रहती है जो फ्री है, आपको एक भी पैसा पे नहीं करना है। लेकिन यदि आप जीव विज्ञान के अभ्यर्थी हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सुपर ऑब्जेक्टिव की जो श्रृंखला मैंने आपको दिखाई वह श्रृंखला आप जरूर सॉल्व किया करें, आपको उससे बहुत सारे लाभ होने वाले हैं और बहुत सारे वहाँ से आपको यहाँ पे था, यहाँ से बहुत सारे लाभ। जैसे देखिए यहाँ पे दिया गया है ना कि सुपर ऑब्जेक्टिव है जीआईसी प्रवक्ता के लिए, टीजीटी पीजीटी के लिए। प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उन्हें चैप्टर वाइज हम लोग कर रहे हैं और आपको बहुत यहाँ से लाभ होने वाले हैं। दम है तो आंसर दो, यानी आपको ये पूछा जाता है कि आपके पास कितने दम है, कितने आप आंसर कर सकते हैं। लोग रोज तीस से पैंतीस क्वेश्चन हम लोग करते हैं, जिसमें से बताने वाले अभ्यर्थी लगभग तीस, बाईस, अट्ठाईस, छब्बीस क्वेश्चन बता देते हैं। तो ये कहीं ना कहीं आप भी अपने आप को आजमा सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आसान होते हैं, हिंदी भाषा में होता है तो आप आसानी से कर सकते हैं, इंग्लिश का भी होता है तो इंग्लिश का भी आप आसानी से कर सकते हैं। तो आपके करने के लिए पूरी तरह से निःशुल्क है, आप इसका इसको ज्वाइन करें और इसका लाभ उठाएं।
टेलीग्राम की लिंक नीचे दी गई, टेलीग्राम से जाकर के आप पीडीएफ ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, आपको वहाँ से बहुत सारे लाभ मिल जाते हैं। बहरहाल फिर हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।